हेलो एवरीवन, दोस्तों आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। My dear, पिछले वीडियो में जैसे कि मैंने आपको बतलाया था कि न्यू कनेक्शन को कैसे इशू करते हैं, कहने का मतलब एसबी कैसे जनरेट करते हैं। तो आज हम जानने वाले हैं कि अगर आपके पास सिंगल गैस कनेक्शन हो तो उसको आप डबल कैसे करोगे। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आपको आई बटन पे वीडियो मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं कि एसबी कैसे जनरेट करते हैं। तो आज के वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको लेकर आता हूं CDCMS के स्क्रीन पे और वहां पे आपको सिंगल गैस कनेक्शन को डबल करके दिखलाता हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अब हम आ चुके हैं अपने CDCMS के स्क्रीन पे और यहाँ पे क्या करना है गाइस, सिंपल आपको लॉगिन करने के बाद कंज्यूमर मैनेजमेंट पे आना है और इसके बाद यहाँ पे आपको फाइंड करना है डोमेस्टिक कंज्यूमर मैनेजमेंट। आपको DBC करने से पहले सबसे पहले आपको इसकी रजिस्ट्रेशन करनी होती है, तो आपको यहाँ पे फाइंड कर लेना है रजिस्ट्रेशन additional cylinder connection. ठीक है, आपको वहाँ पे एक बार क्लिक करना है। ऐसा करते ही आपके सामने एक पेज, एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसमें आप क्या करेंगे, कंज्यूमर नंबर एंटर करके फेच करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे दोस्तों सेलेक्ट करना होगा कि सिलेंडर का टाइप क्या है इनका। कहने का मतलब आप इनको 14 केजी वाले सिलेंडर देना चाहते हैं या फिर 5 केजी वाले। तो आपको यहाँ से सिलेंडर की जो टाइप्स है, कैटेगरी है, वो आपको सेलेक्ट करनी होगी। और इसके बाद जैसे यहाँ पे देखिए मैंने सेलेक्ट कर लिया है 14.2 केजी, यहाँ पे ऑप्शन आपको 5 केजी का भी आ रहा है। तो आपके अकॉर्डिंग हुआ कि आप किस तरह के कनेक्शन इशू करना चाहते हैं DBC में। फैमिली मेंबर जितने होंगे आपको वो एंटर करना है और इसके बाद गाइज आपको सिंपल सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुका है। अब आपको क्या करना है, डोमेस्टिक कंज्यूमर मैनेजमेंट में आना है और उसके बाद अलॉटमेंट लिस्ट डिस्प्ले दिखता है। ठीक है, वापस मैं आपको करके दिखला देता हूँ। कंज्यूमर मैनेजमेंट पे क्लिक करना है, डोमेस्टिक कंज्यूमर मैनेजमेंट पे क्लिक करके आपको वहाँ पे फाइंड करना है अलॉटमेंट लिस्ट डिस्प्ले। इसके बाद गाइज आप यहाँ पे देखेंगे कोई भी रजिस्ट्रेशन शो नहीं कर रहा, तो आपको क्या करना है, एक बार रिफ्रेश करना है, तो आपको वो कनेक्शन यहाँ पे शो कर जाएगा जिसको आपने रजिस्ट्रेशन अभी किया था। तो सिंपल क्या करना है, उसके जो भी अलॉटमेंट लेटर है आपको पहले वो प्रिंट करना होगा। प्रिंट करने के बाद आपको सेफ्टी फॉर्म भी प्रिंट करने होते हैं। जब ये दोनों आपका प्रिंट हो जाए, इसके जस्ट बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपल जो है ये आपको रजिस्ट्रेशन नंबर को क्या करना है, कॉपी करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे फाइंड करना है initiate to allotment, initiate allotment letter. इसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर को एंटर करके और फेच पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो भी एड्रेस डिटेल्स वगैरह है या फिर अलॉटमेंट लेटर नंबर है या फिर डेट, आपको ये सभी को क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट करना है और सेव पे क्लिक करना है। इसके बाद बारी आती है रिस्पॉन्स टू अलॉटमेंट की। आपको रिस्पॉन्स टू अलॉटमेंट पे क्लिक करके इसके बाद यहाँ भी आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एंटर करके फेच करना है। इसके बाद आप यहाँ देखेंगे आपको रिमार्क्स लिखने का एक ऑप्शन आ रहा है, आपको रिमार्क्स में यहाँ पे एंटर करना है डीबी। इसके बाद जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे गाइज, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, S B N C D B C पे क्लिक करोगे, यहाँ से अब आप एस बी जनरेट करोगे। आपको सेलेक्ट करना होगा एडिशनल टाइप सिलेंडर, जो भी कनेक्शन है आपको वो सिलेक्ट करना है, न्यू कनेक्शन नहीं करना होता। इसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर कीजिए, यहाँ पे आपको उस कंज्यूमर का नेम दिख जाएगा, बाकी डिटेल्स भी होंगे। इसके बाद आपको लेटर इशू करना चाहते हैं तो आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपका रिमार्क्स होगा वो लिखना है और नीचे आपको सेव का बटन दिख रहा है, आपको वहाँ पे आके क्लिक करना होता है। ऐसा करते ही एस बी जनरेट हो जाता है। इसके बाद का स्टेप है कि आपको इसका ए आर बी इनवॉइस भी जो है जनरेट करना होता है। इसके लिए आपको कंज्यूमर नंबर कॉपी कर लेना है या याद रख लेना है। यहाँ से सबसे पहले क्या करना है, आपको एस बी प्रिंट करना है। तो एस बी प्रिंट करने के लिए सिंपल प्रिंट पे क्लिक कीजिए। यहाँ से आप देखेंगे कि आपका एस बी प्रिंट होने लग गया है। अब यहाँ पर देखिए आपका एस बी जनरेट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, सिंपल जो है इसके इनवॉइस को जनरेट करना है। इसलिए आपको ए आर बी सेल पे जाना होगा, यहाँ पे कंज्यूमर नंबर फिल करना है और सेल टैब में सेलेक्ट करना है DBC, क्योंकि आप एक सिलेंडर के बाद दूसरा सिलेंडर इनको आप सेल कर रहे हो। इसके बाद की डिटेल्स दोस्तों यही है कि आपको यहाँ आपसे जो भी प्रोडक्ट इन्होंने परचेज किया है वो आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हॉट प्लेट्स है, सुरक्षा होज है या फिर अदर कोई भी प्रोडक्ट है जो कि आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो मेरे केस में क्या है कि मुझे कोई भी चीज़ इन्होंने परचेज नहीं किया है, तो बस इनको हम सिर्फ DBC ही कर रहे हैं। तो सिंपल प्रीव्यू पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे सेव एंड जनरेट इनवॉइस पे क्लिक करके अब आप क्या करेंगे, यहाँ से अपना इनवॉइस जो है सेव एंड जनरेट पे क्लिक करेंगे तो आपका इनवॉइस यहाँ पर दिख जाएगा, प्रिंट होने के लिए रेडी हो जाएगा। सिंपल आप इसको प्रिंट कर लीजिए।
उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए कि आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सी चाहिए। अगर आप चाहते हैं घर बैठे गैस कनेक्शन के लिए अप्लाई करना तो आप इस लेफ्ट वाली वीडियो पर क्लिक कीजिए और वहां से आप जान सकते हैं कि घर बैठे आप गैस कनेक्शन के लिए कैसे अप्लाई करेंगे।